लखनऊ के बिल्डिंग हादसे के 48 घंटे बीत जाने के बाद भी एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें जिंदगी की उम्मीद को तलाश रही हैं। इस बीच हादसे को लेकर कई सारी अहम जानकारी सामने आई हैं। कई लोगों ने दावा किया है कि इलाके में हुई भारी बारिश और जल भराव से बिल्डिंग गिरी, तो कुछ प्रत्यक्षदर्शी तेज धमाके की आवाज की बात भी बता रहे हैं। नमस्कार, मेरा नाम है उत्कर्ष चतुर्वेदी और आप देख रहे हैं अमर उजाला उत्तर प्रदेश। राजधानी में हुए बिल्डिंग हादसे के 48 घंटे के बाद सबसे बड़ा अपडेट हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। लखनऊ के ट्रांसपोर्ट नगर में शनिवार को हुए हादसे के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन में करीब 400 जवानों ने मोर्चा संभाला हुआ है। खोजी कुत्तों की मदद अभी भी ली जा रही है ताकि मलबे में कोई दबा हो तो उसे जल्द से जल्द निकाला जा सके। जिंदगी बचाने की जद्दोजहद लगातार जारी है। पुलिस, दमकल, एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें इस मिशन में जुटी हुई हैं। एनडीआरएफ की टीम के 90 जवान रेस्क्यू में लगाए गए हैं। एसडीआरएफ के 30, पुलिस के 110 और दमकल के 70 जवान रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटे हैं। सभी को शिफ्ट वाइज काम पर लगाया जा रहा है। तकनीक का इस्तेमाल कर मलबे में लोगों की तलाश की जा रही है। खोजी कुत्तों को उस जगह ले जाया जा रहा है जहां वो स्मेल से इलाके को चिन्हित करते हैं और फिर वहां पर ड्रिलिंग करके मलबे को हटाने का काम जारी है। मलबा हटाने के लिए पोकलेन की एक मशीन, तीन जेसीबी, नगर निगम की टीमें लगातार काम कर रही हैं। इस पूरे मलबे को एक और जगह पर ले जाया जा रहा है क्योंकि पुलिस का कहना है कि मलबे में कई सारे सामान हैं और इसीलिए उसको सुरक्षित रखा जाएगा। जिन भी लोगों का सामान होगा उसे बाद में पहचान करवाने के बाद वापस भी किया जाएगा। रेस्क्यू टीम के जवान मलबे में अलग-अलग जगह पर ड्रिलिंग करने के बाद उसमें कैमरा डाल रहे हैं ताकि अंदर की तस्वीरों को देखकर ये पता लग सके कि भीतर कोई दबा तो नहीं। बिल्डिंग जहां धराशायी हुई है उससे सटे गोदाम की दीवार में भी ड्रिलिंग की गई थी। उम्मीद थी कि शायद उसके जरिए भीतर दबे लोगों के बारे में कोई जानकारी मिल सके, लेकिन इस ड्रिलिंग का कोई फायदा नहीं हुआ। गिरी हुई बिल्डिंग में दवाई, मोबिल ऑयल और गिफ्ट का गोदाम था। करोड़ों रुपए का माल इस मलबे में दबकर बर्बाद हो चुका है। जो कमाने के लिए नौकरी वहां पर कर रहे थे उनमें से आठ लोगों की जिंदगी खत्म हो गई, अट्ठाईस जख्मी हैं। लखनऊ के ट्रांसपोर्ट नगर में शनिवार को हुए हादसे के बाद से एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और दमकल की ये टीमें राहत और बचाव कार्य में जुटी हुई हैं। उधर पुलिस ने बिल्डिंग के मालिक राकेश सिंघल पर गैर इरादतन हत्या समेत कई गंभीर धाराओं में एफआईआर दर्ज कर ली है। इसमें गैर इरादतन हत्या, जानबूझकर किसी शख्स को चोट पहुंचाना, धन कमाने के फेर में धोखाधड़ी कर संपत्ति को किराए पर उठाना जैसी धाराएं शामिल हैं।
गंभीर धाराएं होने की वजह से आरोपी मालिक पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। आपको बता दें कि लखनऊ के ट्रांसपोर्ट नगर में शहीद पथ के किनारे स्थित तीन मंजिला इमारत शनिवार शाम को करीब चार बजे ढह गई थी। हादसे में कारोबारी जसमीत साहनी, पंकज तिवारी, धीरज गुप्ता, अरुण सोनकर, राजकिशोर, राकेश कुमार, जगरूप और रुद्र यादव की मौत हो गई। 28 लोग घायल हुए, जिनमें से 14 को इलाज के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। वहीं बाकी बच्चों का इलाज अब भी जारी है। मलबे में अभी भी कुछ लोगों के दबे होने की आशंका है, इसीलिए रेस्क्यू ऑपरेशन को लगातार जारी रखा गया है। इस पूरे मामले पर ट्रांसपोर्ट नगर चौकी इंचार्ज की तहरीर पर शनिवार की देर रात करीब तीन बजे बिल्डिंग मालिक राकेश सिंघल पर केस दर्ज किया गया। इस पूरे मामले की जांच हो रही है और इस जांच में जो नए सबूत सामने आएंगे उसके आधार पर कार्रवाई करने की बात पुलिस कह रही है। पुलिस प्रशासन के तमाम अधिकारी लगातार उस घटनास्थल का मुआयना कर रहे हैं। कई थानों की फोर्स भी वहां पर लगी है क्योंकि लोग भी वहां पर जमा हो जाते हैं। शनिवार को हादसे के बाद देर रात शवों का पोस्टमार्टम करने के लिए डीएम की अनुमति ली गई थी और रात तीन बजे शवों के पोस्टमार्टम शुरू हुए थे। रविवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लोकबंधु अस्पताल में जाकर सभी घायलों से मुलाकात की थी। उनसे बातचीत करके उनसे हालचाल जाना, घटना के बारे में पूछा, डॉक्टरों से भी लोगों के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी ली। उन्होंने कहा कि सरकार पीड़ितों के साथ है और हर संभव मदद की जाएगी। लोगों का उपचार इस वक्त सरकार की प्राथमिकता है। उन्होंने स्थानीय प्रशासन को निर्देशित किया कि पीड़ितों को किसी भी तरीके की दिक्कत ना आए, इसके लिए व्यवस्था करनी चाहिए। लखनऊ हादसे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी शोक और दुख जताया था। उन्होंने घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की और साथ में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से मृतकों के परिवारों के लिए दो दो लाख रुपए तो घायलों को पचास हजार रुपए की आर्थिक मदद की घोषणा की गई थी। आशियाना के रहने वाले राकेश सिंघल का ये हर मिलाप टावर, जो कि ग्राउंड और उसके बाद दो मंजिलों का था, वो गिर गया, जिसमें आशियाना के रहने वाले जसमीत साहनी की मोबाइल ऑयल की और दूसरी मंजिल पर दवा का गोदाम था। पहली मंजिल पर मनचंदा का गिफ्ट सेंटर का गोदाम था। शनिवार दोपहर करीब साढ़े तीन बजे तेज बारिश उस इलाके में शुरू हुई और आधे घंटे बाद पूरी बिल्डिंग ढह गई। आसपास इससे भगदड़ मच गई थी। सबसे पहले शनिवार को इस इलाके में पुलिस पहुंची थी, उसके बाद फायर ब्रिगेड, एनडीआरएफ और फिर एसडीआरएफ की टीमें पहुंची और तब राहत बचाव का जो रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू हुआ था वो अब तक जारी है। इस पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन में एक एक करके बत्तीस लोगों को निकाला गया था, लेकिन लखनऊ की तस्वीरें बेहद भयावह हैं और अभी भी जो रेस्क्यू ऑपरेशन से तस्वीर सामने आ रही है, उम्मीद यही की जा रही है कि जिंदगी की जंग में कोई जीवित बेहतर और सुरक्षित तरीके से बाहर निकल आए। लखनऊ के इस हादसे के तमाम बड़े अपडेट्स लेकर हम अमर उजाला उत्तर प्रदेश पर लगातार हाजिर होते रहेंगे। इस बीच उत्तर प्रदेश की तमाम छोटी बड़ी घटनाओं को जानने के लिए अमर उजाला उत्तर प्रदेश को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो और इस घटना के बारे में अपनी राय को कमेंट बॉक्स में लिखकर जाहिर करना बिल्कुल ना भूलें।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।